जीत के बाद इस खिलाडी ने मैदान पर किया किस अब नहीं खेलेगा कोई मैच इंडियन प्रीमियर लीग में आपने अक्सर खिलाडीों को जीत के बाद मैदान में अलग अलग तरह से जश्रन मनाते देखा होगा लेकिन इंग्लेंड के ओल राउंडर बेन स्टॉक्स ने कुछ ऐसा किया जो शायद अब तक नहीं हुआ है जैपुर में 10 माई को हुए राजस्थान और चेननाई सुप्रकिंग्स के मुकाबले में बेन स्टॉक्स ने मैच के बाद मैदान के बाहर अपनी वीवी को किस किया स्टॉक्स की पतनी क्लेर राटकलीप जैपुर में थी और मैच के बाद वो अपने पती से मिलने पहुची जिसके बाद स्टॉक्स ने उन्हें किस कर दिया आपको बता दे स्टॉक्स की पतनी क्लेर समर सेट की रहने वाली है इन दोनोंने पिछले साल ही 14 अक्टूबर को शादी की थी शादी से पहले Stocks और Rataclip के दो बच्चे हो गए थे Stocks और Claire Rataclip ने साल 2013 में सगाई की थी इसी साल Stocks ने English टीम के लिए Taste डेब्यू किया था Stocks और Rataclip के दो बच्चे हैं बेटे का नाम ले अट ओन है और बेटी विब्बी है Stocks अपने बेटे को क्रिकेटर बनाना चाहता है आपको बता दें बेन Stocks इस सीजन के सबसे महंगे खिलाडी थे उन्हें राजस्थान रोयल्स ने 12.5 करोड में खरीदा था लेकिन Stocks अपने दाम और नाम के मताबिक प्रदर्शन नहीं कर पाए Stocks ने 13 मैचों में 196 रन बनाए और 8 विकेट जटके Stocks राजस्थान को एक भी मैच नहीं जिता सके और इस सीजन में उसका प्ले ओफ में पहुचना भी मुश्किल है